Hello student, welcome to my class. Today I am going to take class 11 geography. The book name is Fundamental of Physical Geography. It is chapter 4 and the name of the chapter is Distribution of Ocean and Continent. तो इस चैप्टर में बेसिकली आप देखेंगे कि जो प्रेजेंट डिस्ट्रीब्यूशन है CONTINENT और OCEAN का वर्ल्ड में, वो डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ, किस तरह से geographers and scientist different different theories दे करके present distribution of continent and ocean को जस्टिफाई करते हैं। तो आपको जैसे पता है कि अर्थ में टोटल लैंड एरिया 29% और OCEAN एरिया 71% है। जो ये प्रेजेंट लोकेशन है वो पास्ट में भी चेंज हुआ है और जो प्रेजेंट पोजीशन बना है वो एक्चुअली पास्ट के चेंजेस के वजह से बना है। अगर प्रेजेंटली एशिया आपका एक साइड में, अमेरिका दूसरे साइड में और बीच में OCEAN है, तो ये जो पोजीशन है, ये प्रेजेंट पोजीशन है OCEAN और CONTINENT का, ये कुछ ना कुछ हो पास्ट में हो रहे एक्टिविटीज के वजह से प्रेजेंट पोजीशन में आए हैं। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि किस तरह से ये डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है OCEAN और CONTINENT का, इसको एक्सप्लेन करने के लिए कई थ्योरीज आए हैं। तो उसमें से जो पहला थ्योरी था वो था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, जो आया था 1951 में। तो कई साइंटिस्ट और जोग्राफर्स थे जिन्होंने जब वर्ल्ड मैप को देखा तो उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि जो अटलांटिक OCEAN के जो कोस्ट लाइन है, अटलांटिक OCEAN के लेफ्ट साइड में और अटलांटिक OCEAN के राइट साइड में, अटलांटिक OCEAN के एक साइड में दोनों अमेरिका है, North America and South America, और दूसरे साइड में आपका यूरोप एंड अफ्रीका है, ठीक है। तो उन दोनों कोस्ट लाइन को जब आप देखोगे तो आपको लगेगा कि ये बिल्कुल एकदम से सिमेट्रिकल कोस्ट लाइन है। ऐसा लगता है किसी पजल को दो टुकड़े में तोड़ करके अलग-अलग रख दिया गया है। तो जब आपको इस तरह से आप देखते हो तो आपको आपके मन में ये विचार आता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये CONTINENT किसी समय में एक दूसरे से जुड़े हुए थे। तो इस तरह का सवाल कई जोग्राफर और कई साइंटिस्ट के दिमाग में आया और फिर at the end Alfred Wegener नाम के साइंटिस्ट ने इस पर रिसर्च किया और उन्होंने एक थ्योरी प्रेजेंट की और उस थ्योरी का नाम था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। और इस थ्योरी को उन्हो-, उन्होंने, अ, प्रेजेंट किया और कहा कि 200 million year ago, according to Wegener, Wegener ने क्या कहा कि 200 मिलियन ईयर एगो ये जो सारे CONTINENT थे वो एक साथ जुड़े हुए थे और उस CONTINENT का नाम था पैंजिया।
और पैंजिया एक मेगा OCEAN से सराउंडेड थी और उस OCEAN का नाम था पैंथालासा। पैंजिया का मतलब होता है ऑल अर्थ और पैंथालासा का मतलब होता है ऑल वाटर। यानी वेगनर ने कहा कि ये सारे CONTINENT एक ही सुपर CONTINENT था, उसका नाम था पैंजिया, और सारे OCEAN भी एक ही थे और वो उस पैंजिया को सराउंड किए हुए थे और उसका नाम था पैंथालासा। तो किस तरह से पैंजिया दिखती थी? उनके हिसाब से पैंजिया आपकी इस तरह से नजर आती थी, यानी पूरी जो CONTINENT थी सारी CONTINENT एक दूसरे से जुड़ी हुई थी और वो जुड़कर इस तरह का शेप लेती थी। उसके बाद आपकी पैंजिया ब्रेक हो जाती है, दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, ऊपर वाला पार्ट लॉरेशिया और नीचे वाला पार्ट गोंडवाना लैंड बन जाता है। ठीक है, तो ये था वेगनर का कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, जिन्होंने कहा कि पहले पूरी CONTINENT एक साथ थी, उसका नाम था पैंजिया, फिर पैंजिया टूट गई और एक पार्ट बन गया लॉरेशिया और दूसरा पार्ट बन गया गोंडवाना लैंड, और फिर लॉरेशिया भी टूट गई और गोंडवाना लैंड भी टूट गया और ये लोग सब पार्ट्स में डिवाइड हो गए और डिवाइड होते होते एक दूसरे से दूर जाते जाते ये सेवन CONTINENT बन जाते हैं। तो उनके हिसाब से जो प्रेजेंट CONTINENT सेवन CONTINENT है वो इसलिए है क्योंकि पैंजिया दो पार्ट्स में टूटी और फिर वो सब पार्ट्स में टूटे और टूट टूट के CONTINENT एक दूसरे से ड्रिफ्ट होती गई, दूर होती गई और प्रेजेंट कॉन्टिनेंटल पोजीशन को में वो आ गई। तो ये उन्होंने थ्योरी दिया, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। अपने थ्योरी को जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने कई एविडेंसेस प्रोड्यूस किए और उन एविडेंसेस के थ्रू उन्होंने ये प्रूव किया कि ये जो थ्योरी मैं दे रहा हूँ वो सच है। तो उन्होंने क्या-क्या एविडेंसेस दिए? उन्होंने शोर लाइन दिखाया अफ्रीका का और साउथ अमेरिका का, और अफ्रीका और साउथ अमेरिका का शोर लाइन यानी जो समुद्री का किनारा है, जो अटलांटिक OCEAN की तरफ जो शोर लाइन इनका बनता है, उसको दिखाया और कहा कि इनको देखो और ये देख करके एकदम ऐसा लगता है कि ये किसी पजल के, किसी मैच के दो टुकड़े हैं, रिमार्केबल और अनमिस्टेकेबल मैच है, यानी कि इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये एकदम एग्जैक्टली एक जैसे एक, एक पार्ट से दूसरा पार्ट जुड़ जाएगा। जैसे आप किसी पजल्स में आप दो पार्ट्स को जोड़ते हो और वो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, सेम वैसा ही ये पार्ट्स को देखने से लगता है। साथ में इन दोनों कॉन्टिनेंट्स के रॉक को देखो, इन दोनों कॉन्टिनेंट्स के रॉक के एज एक ही है, यानी कि दोनों ही CONTINENT का रॉक एक ही टाइम में फॉर्म हुआ है। तो देखो इनको उन्होंने इस तरीके से दिखाया, आप देख सकते हो कि एक साइड अफ्रीका एक साइड साउथ अमेरिका है। अगर इनको नजदीक ला के दिखाया गया है इस, इस पार्ट में, अगर इन दोनों को आप जोड़ोगे तो ये एक दूसरे से जुड़ जाएँगे, जैसे कोई पजल्स के दो पार्ट्स को जोड़ा जाता है। तो ये उन्होंने कहा वेगनर ने।
दूसरा कहा उन्होंने कि जो रॉक के एजेस हैं दोनों साइड में वो एक ही है। और फिर तीसरा एविडेंस उन्होंने दिया कि ये जो रॉक्स हैं दोनों साइड में मिल रहा है, ना केवल उनके एज एक जैसे हैं बल्कि ये बिल्कुल एक जैसे रॉक है, बिल्कुल सेम टाइप ऑफ रॉक है और इनके जो अंदर सेडिमेंट है, टिलाइट सेडिमेंट, वो भी एक जैसा ही है। और फिर इनके जो मिनरल्स मिलते हैं, जो दोनों ही कंट्रीज में मिनरल मिलते हैं, चाहे वो साउथ अमेरिका में देख लो या अफ्रीका में देख लो, दोनों साइड में मिलने वाले मिनरल्स भी बिल्कुल एक जैसे हैं। ऐसा लगता है कि ये दोनों ही एक ही प्लेस के दो पार्ट्स हैं। साथ में उन्होंने फॉसिल की स्टडी की। फॉसिल क्या होता है? जो डेड डेड रिमेन्स होते हैं प्लांट्स एंड एनिमल के, पुराने प्लांट्स एंड एनिमल के डेड रिमेन्स आपके रॉक्स में डिपॉजिट हो जाते हैं, तो उन्हें फॉसिल कहा जाता है। तो उन फॉसिल की अगर स्टडी करें तो पता चलता है कि इन दोनों ही जगह में पाए जाने वाले प्लांट्स एंड एनिमल बिल्कुल एक जैसे हैं। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ के पाए जाने वाले माउंटेन रेंजेस भी एक जैसे हैं और कई जगहें तो ऐसी हैं इस जगह, इन जगहों में जो कि एक्चुअली हॉट प्लेस है, मगर वहाँ पे आइस सीट मिल रहा है। तो आइस सीट कैसे मिल रहा है हॉट प्लेसेस में? ठीक है, तो इस तरह के एविडेंस दे करके उन्होंने ये प्रूव करने की कोशिश की कि दरअसल ये जो दो लैंड दिख रहे हैं वो दो लैंड अलग-अलग लैंड नहीं है, वो दो लैंड किसी जमाने में एक ही लैंड थे और ये दोनों एक दूसरे से टूट के अलग हो गए। तो उन्होंने ये सारे एविडेंसेस दे करके अपनी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को जस्टिफाई करने की कोशिश की। ठीक है, तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का उन्होंने ये एविडेंसेस दिया, पर दूसरे जोग्राफर्स एंड साइंटिस्ट ने उनसे क्वेश्चन किया कि ठीक है, मान लिया कि पेंजिया नाम की एक CONTINENT थी, वो आपस में जुड़ी थी, फिर CONTINENT टूट टूट के अलग होते गए एक दूसरे से, मगर ये क्यों टूट गए? क्या फोर्सेस थे जिसके वजह से ये CONTINENT ड्रिफ्ट हो गए एक दूसरे से? तो उन्होंने इसको जस्टिफाई करने के लिए दो रीजन बताए, दो फोर्सेस बताए जिसके वजह से कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी एग्जिस्टेंस में आया। तो एक था आपका पोल फीइंग फोर्स। तो पोल फीइंग फोर्स क्या कहता है? पोल फीइंग फोर्स के हिसाब से एक्चुअली आपके अल्फ्रेड वेगनर ने कहा कि ये जो सारे CONTINENT थे, ये जो पैंजिया था, एक्चुअली आपका साउथर्न पोल में था, साउथ पोल में था। और क्योंकि आपका जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, जो रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से जो फोर्स प्रोड्यूस होता है, तो rotation of force, rotation of earth की वजह से जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स प्रोड्यूस होता है वो क्या करता है, आपको, आपको अपने सेंटर से दूर ले जाता है। तो जो सारे CONTINENT थे वो एक्चुअली आपके हिसाब, उनके हिसाब से जो सारे CONTINENT थे वो साउथर्न, साउथ पोल में थे पैंजिया, और वो आपके अर्थ के रोटेशन के कारण, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण दूर जाते गए, पोल से, साउथ पोल से दूर चले गए इक्वेटर की तरफ और नॉर्थन हेमिस्फीयर की तरफ।
और ये फोर्स है, ये फोर्स लगा आपका अर्थ के रोटेशन के कारण, और इस फोर्स के वजह से वो अब जो जिस साउथ पोल में वो एग्जिस्ट करते थे वहाँ से वो दूर चले गए। तो ये पोल फ्लीइंग फोर्स एक रीजन है क्यों ये टूट गए और एक दूसरे से दूर चले गए। दूसरा रीजन इन्होंने अपनी थ्योरी को जस्टिफाई करने के लिए दिया, वो था टाइडल फोर्स। उन्होंने कहा ये जो टाइडल फोर्स होता है, जो ये जो सन और मून अपना अट्रैक्शन हमारे धरती पे डालते हैं और जिसके कारण, कारण समुद्र में टाइड्स आती हैं, तो ये tidal force millions of year तक हमारे अर्थ पे पड़ता रहा और इन टाइडल फोर्स की वजह से भी हमारे कॉन्टिनेंट एक्चुअली ब्रेक हो गए और एक दूसरे से अलग हो गए। तो ये दो रीज़न उन्होंने अपने आप अपने थ्योरीज को जस्टिफाई करने के लिए दिया कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को, मगर ये दो रीजंस दूसरे ज्योग्राफर्स एंड साइंटिस्ट ने सफिशिएंट नहीं पाया कि ये, ये दो ही फोर्स की वजह से कॉन्टिनेंट टूट गए, ये कोई जस्टिफाइएबल एक्सप्लेनेशन नहीं है और इसलिए उस, इस थ्योरी को उतना ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं किया गया। उसके बाद आपका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरीज के बाद कुछ स्टडीज हुई, बहुत सारी स्टडीज हुई और OCEAN फ्लोर का मैपिंग किया गया और कन्वेंशनल करंट थ्योरी प्रेजेंट किया गया। Conventional current theory Arthur Humes ने 1930 में प्रेजेंट किया और ये कन्वेंशनल करंट थ्योरी कहता है कि जो ये मेंटल है, जो क्रस्ट के नीचे का जो लेयर है मेंटल, उस मेंटल में मोल्टेन रॉक है, यानी कि सॉलिड नहीं है। जैसे क्रस्ट सॉलिड है वैसे मेंटल आपका जो सेकेंड लेयर है आपके अर्थ का वो सॉलिड नहीं है, वो मोल्टेन फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म में है और वहाँ का जो रॉक है वो मोल्टेन फॉर्म में है और वो ही रीज़न है क्यों कॉन्टिनेंट एक दूसरे से दूर गए, क्योंकि वो लिक्विड फॉर्म में है। तो इसको, इसको जस्टिफाई किया आपका मैपिंग प्रोसेस, जो OCEAN फ्लोर की मैपिंग की गई, ठीक है। जब आपका लेट नाइन्टीज़ की मिडिल में आपकी ये जो OCEAN फ्लोर की मैपिंग करना शुरू हो गया और जब इस OCEAN फ्लोर की मैपिंग हुई तो इस OCEAN फ्लोर में पाया गया कि जिस तरह से धरती पर आपके माउंटेन्स हैं, प्लेटूज हैं, प्लेन है, same way, same way ocean के अंदर भी माउंटेन्स, प्लेटू, प्लेन्स मिल रहे हैं, ट्रेंचेस मिल रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि OCEAN का सरफेस बिल्कुल स्मूथ है, वहाँ अंदर ही अंदर, उसके अंदर ही अंदर आपके mountains, plateau and plains formation देखने को मिल रहे हैं। और ये जो फीचर्स हैं, ये जो कॉन्टिनेंट, ये जो बहुत सारे फिजिकल फीचर्स हैं, वो आपके कॉन्टिनेंटल मार्जिन, कॉन्टिनेंट के मार्जिन्स में पाए जा रहे हैं। और शायद यही रीज़न है, ये जो नए नए फीचर्स हैं, यही वो रीज़न है जो कॉन्टिनेंट को एक दूसरे से दूर किए जा रहे हैं। तो उन्होंने ये बात कहा।
उसके बाद OCEAN फ्लोर के मैपिंग में ये पाया गया कि मिड ओशनिक रिज है। मिड ओशनिक रिज क्या होता है? एक बहुत लंबी श्रृंखला माउंटेन्स की OCEAN के बीचों बीच पाई जाती है। तो ये जो बहुत लंबी सी, बहुत लंबी सी ओ, ओ, मिड ओशनिक रिज है, OCEAN के बीचों बीच पहाड़ों का एक बड़ा सा सिलसिला है, तो ये पहाड़ बने कैसे? आपके OCEAN के अंदर ये पहाड़ कैसे एग्जिस्टेंस में आए? तो इसका रीजन है मैग्मा, जो कि वॉल्केनिक इरप्शन में निकलता है, यानी वॉल्केनिक एक्टिविटी OCEAN के अंदर ही अंदर हो रही है और वो मैग्मा निकाल रही है। बाद में वो मैग्मा सॉलिडिफाई करके आपका माउंटेन का रूप ले रहा है। साइंटिस्ट ने फिर उस ओशनिक रिज के रॉक की स्टडी की और जब रॉक की स्टडी की तो उन्होंने पाया कि जो रॉक आपके ओशनिक रिज के आसपास है वो यंगर है, यानी कि अभी अभी फॉर्म हुए हैं, बल्कि वो रॉक जो CONTINENT के आसपास है वो ओल्ड है। दोनों ही साइड के जो कॉन्टिनेंट्स हैं, OCEAN के दो साइड्स में जो CONTINENT है, उनके रॉक्स ओल्ड हैं और जो ओल्ड भी है और सेम भी है, यानी कि ये बहुत पहले बने हुए थे। जो CONTINENT के रॉक हैं वो पहले बने थे और एक ही जैसे रॉक हैं, यानी कि दोनों रॉक एक ही, एक ही प्लेस के दो पार्ट लग रहे हैं, ठीक है। तो ये CONTINENT पहले बना हुआ था, उसके बाद बीच में OCEAN में नया नया मैग्मा जब निकला है तो नया नया आपका रॉक फॉर्म हुआ है, और ये जब नीच-, बीचों बीच मैग्मा निकलता गया तो ये CONTINENT को एक दूसरे से अलग करता गया, पीछे की तरफ भेजता रहा, एक दूसरे को दो अलग-अलग साइड में भेजता रहा। तो ये आपका रीज़न है, ये निकलने वाले मॉल्टेन, मोल्टेन मैग्मा जो आपकी धरती के अंदर से निकल रही है और नए नए रॉक्स फॉर्म कर रही है, नया नया क्रस्ट फॉर्म कर रही है, वो रीज़न है कि क्यों CONTINENT एक दूसरे से दूर चले गए। तो जब रॉक की स्टडी की गई, देखा कि आपके मिड ओशनिक रिज के लेफ्ट साइड और राइट साइड में जो नियर बाई है वहाँ पर तो रॉक का एज यंग है, पर CONTINENT के साइड का जो रॉक का एज है वो ओल्ड है और सेम है। यानी कि क्या है इसका मतलब कि सारे CONTINENT, ये CONTINENT पहले जो ये जो ओल्ड, जहाँ पे दोनों साइड में ओल्ड रॉक है वो दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए थे और ये सेम एज के बने हुए रॉक हैं, और बीच में जब मैग्मा निकलने लगा वॉल्केनिक इरप्शन से तो ये दोनों CONTINENT एक दूसरे से ड्रिफ्ट होते गए और दो अलग-अलग साइड में चले गए। तो ये आपका आर्थर ह्यूम्स ने थ्योरी प्रेजेंट किया। तो बोथ इस दोनों ही, इसी दोनों आर्ग्यूमेंट से उन्होंने अपने कन्वेंशनल करंट थ्योरी को जस्टिफाई करने की कोशिश की। फिर अब हम देखेंगे OCEAN फ्लोर कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि OCEAN के फ्लोर के अंदर क्या-क्या है ये हम पता करेंगे। तो देखो OCEAN का जो फ्लोर है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक होता है आपका कॉन्टिनेंटल मार्जिन, ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन आपका सी शोर से मतलब समुद्र के किनारे से स्टार्ट होता है और जब आप समुद्र के किनारे से सी के अंदर जाने लगते हो, डीप सी में जाने लगते हो, तो आप देखते हो कि एक स्लोप होता है, एक ढलान होती है। आप नीचे जाते जाते हो, जाते जाते हो और एक स्लोप जैसा आपको महसूस होता है। आप लगता है कि आप किसी गड्ढे में घुसे जा रहे हो और अचानक से ही वाटर का लेवल इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये जो कॉन्टिनेंटल मार्जिन होता है ना, ये एक पार्ट है। आपकी जो OCEAN फ्लोर कॉन्फ़िगरेशन करोगे, अगर आप OCEAN को डिवाइड करोगे तो वो थ्री पार्ट्स में डिवाइड होगा। एक है आपका कॉन्टिनेंटल मार्जिन, उस दूसरा आपका होगा एबिसल प्लेन और तीसरा होगा मिड ओशनिक रिजेस। तो जो कॉन्टिनेंटल मार्जिन है उसमें कौन कौन सा पार्ट आता है OCEAN का? उसमें आपका कॉन्टिनेंटल सेल्फ आता है, फिर कॉन्टिनेंटल स्लोप आता है, फिर कॉन्टिनेंटल राइज और डीप सी ट्रेंचेस आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे वाटर आपका रियली इंक्रीज होने लगता है, बढ़ने लगता है वाटर का लेवल। आप डूबने लगोगे वाटर के अंदर, जैसे जैसे अंदर जाते जाओगे आपका वाटर का लेवल बढ़ता जाएगा और आप अंदर चले जाने लग जाओगे, बिल्कुल डूबने लग जाओगे, ठीक है। तो ये continental shelf, continental slope, continental rise and deep sea trenches मैं आपको मैं आपको डायग्राम्स में दिखाऊँगी कि किसे कहा जाता है। कॉन्टिनेंटल स्लेप सेल्फ आपके वो समुद्र के किनारे वाले कहा जाता है जो बीच के बाद स्टार्ट होता है लैंड, ठीक है। और उसके बाद आपका स्लोप आ जाता है, स्लोप यानी ढलान, और कॉन्टिनेंटल राइज यानी आपकी वाटर की लेवल राइज होने लगेगी, और डीप सी ट्रेंचेस यानी कि सी के अंदर बड़े बड़े गड्ढे आपको मिलेंगे, जिसके अंदर जिसकी जो एक्चुअली सी का डीपेस्ट पार्ट होता है, जिसके अंदर आप और, और भी ज़्यादा गड्ढा होता है, जिसके अंदर आप, आप डूब सकते हो, उस तरह का गड्ढा, काफ़ी डीप गड्ढा आपको कॉन्टिनेंटल मार्जिन में मिलेंगे। तो कॉन्टिनेंटल मार्जिन इन फोर पार्ट्स को कंबाइन करके बनता है। उसके बाद आपका आता है OCEAN फ्लोर, फ्लोर कॉन्फ़िगरेशन में एबिसल प्लेन आता है। तो ये जो ये आप जब इस तरह से आपको स्लोप आता जाता है, आपको लग, आप ढलान की तरफ निक, निकलते चले जाते हो, जब आप कॉन्टिनेंटल मार्जिन को कवर करते हो तो आपको लगता है कि आप समुद्र और गहरा और गहरा और गहरा होते जा रहा है। मगर फिर एक लेवल के बाद जब आप बिल्कुल डीप सी में पहुँच जाओगे तो वो एक प्लेन एरिया बन जाएगा, फिर आपको ढलान नहीं मिलेगी, वो प्लेन एरिया बने, बनेगा, वहाँ का स्लोप बिल्कुल जेंटल होगा। वो एक जैसे कि आपका नॉर्थ इंडियन प्लेन है ना, उस तरह का प्लेन जैसा एरिया आपको दिखाई देगा। और यहाँ पर ये, यहाँ पर आपका बिल्कुल स्मूथ पार्टिकल्स मिलेंगे आपको सैंड के, और ये आपका कॉन्टिनेंटल मार्जिन और ओशनिक रिज के बीच का एरिया है, ठीक है। तो आपका ये बिल्कुल ही स्मूथ सेडिमेंट से बना हुआ है। और ये जो सेडिमेंट जैसे कि आपकी वेव है जो आपके OCEAN में बह रही है, वो भी कई इरोशनल एक्टिविटी करती रहती है। इरोशनल एक्टिविटी करते हुए कई सेडिमेंट्स को निकालती रहती हैं और उस फाइन सेडिमेंट को वो इस एरिया में डिपॉजिट करती जाती हैं और इससे आपका एबिसल प्लेन बना हुआ है।
उसके बाद जो थर्ड पार्ट है आपका ओशन फ्लोर कॉन्फ़िगरेशन का, वो है मिड ओशनिक रिजेस। ये आपका चेन ऑफ माउंटेन है, यानी कि एक बड़ी सी लंबी सी श्रृंखला माउंटेन की ओशन के बीचों बीच बनी हुई है और ये आपका वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन माना जाता है और ये वॉल्केनिक एक्टिविटी की वजह से बनी है, यानी कि वॉल्केनो से जो मैग्मा निकला है वही लेयर बाय लेयर सॉलिडिफाई होकर एक के ऊपर एक सॉलिडिफाई होकर के माउंटेन का रूप ले लिया है और ये एक बहुत ही लंबी दूरी तक आपके ओशन में फैला है। यानी आपके ओशन को अगर आप डिवाइड करोगे, आप थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, कॉन्टिनेंटल मार्जिन, एबिसल प्लेन और मिड ओशनिक रिजेस। तो इसको आप यहाँ देख सकते हो, आप देख सकते हो आपका स्टार्टिंग में आपका left hand side of the screen में आप देखोगे कि आपका बीचेस के बाद सी शोर स्टार्ट होता है और इसके बाद आपको इसी को कहा जाता है कॉन्टिनेंटल सेल्फ। उसके बाद कॉन्टिनेंटल स्लोप आता है। कॉन्टिनेंटल स्लोप में क्या हो रहा है, बिल्कुल आपका स्लोप नीचे की तरफ जा रहा है, आप बिल्कुल ऐसा लग रहा है आप गड्ढे में गिरते जा रहे हो। और फिर कॉन्टिनेंटल राइज आता है जहाँ पे आपका ओशन का लेवल बढ़ जाता है। यहाँ पे डीप सी ट्रेंचेस भी आते हैं। ट्रेंचेस यानी कि आप समझ लो कि एक बड़ा सा गड्ढा समुद्र के अंदर ही अंदर जो गड्ढे होते हैं ना, उसको कहा जाता है ट्रेंचेस। उसके बाद आपका देखो ये एरिया जो स्टार्ट होता है उसको कहा जाता है एबिसल प्लेन। ये बिल्कुल स्मूथ एरिया है, बिल्कुल प्लेन जैसा एरिया है। यहाँ पे आपका हाइट ऐसा नहीं होता कि गिर रहा है, ठीक है। तो ये एबिसल प्लेन कहलाता है। और उसके बाद आपका स्टार्ट होता है मिड ओशनिक रिजेस, यानी कि पहाड़ों की श्रृंखला स्टार्ट हो जाती है। तो ये आपका ओशन फ्लोर कॉन्फ़िगरेशन है, यानी किस तरह से आप ओशन को थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो। अभी हम एक और बात देखेंगे, वो है आपका distribution of volcano and earthquake. तो ऐसा नहीं है कि आपका वॉल्केनो और अर्थक्वेक कुछ लिमिटेड एरिया में आता जाता है, आपके ऑल ओवर द वर्ल्ड कई ऐसे एरिया हैं जो कि कॉमन है, जहाँ पे आपका हमेशा ज़्यादातर वॉल्केनिक इरप्शन या अर्थक्वेक होता रहता है। तो इस जो फिगर में है ना, इसमें आपको ब्लैक डॉट्स जो हैं, जो बिग ब्लैक डॉट्स है वो हॉटस्पॉट्स हैं वॉल्केनो इरप्शन का, और जो टाइनी ब्लैक डॉट्स हैं वो, वो भी वॉल्केनिक एरिया है, मगर उतना बड़ा हॉटस्पॉट्स नहीं है। और जो ग्रे शेडेड रीजन आपको आपके इस फिगर में दिखाई देगा वो एक्चुअली अर्थक्वेक जोन है। और उसके बाद आपको यहाँ पर जो ग्रे डॉट्स दिखाई देंगे वो, वो भी अर्थक्वेक जोन है। जो शेडेड एरिया है वहाँ पे ज़्यादा अर्थक्वेक आता है, बल्कि ग्रे जो डॉट्स हैं वहाँ पे कम अर्थक्वेक आता है। तो ये figure same to same figure आपके बुक में भी दिए गए हैं। तो ये एक्चुअली आपको डिस्क्राइब कर रहा है कि किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में आपके अर्थक्वेक एंड वॉल्केनिक इरप्शन आ रहा है। तो I recommend कि आप इस मैप को एक बार देख लो, ताकि आप, आप अगर लोकेशन पूछा जाए कि अर्थक्वेक का एरिया एंड वॉल्केनिक इरप्शन का एरिया, तो आप उसको लोकेट कर सको।
ऑल राइट, अब हम देखेंगे सी फ्लोर स्प्रेडिंग। ये एक नई थ्योरी दी गई जिसे दिया था हेस ने 1961 में, और इन्होंने इसके थ्रू अपने present position of continent and ocean को एक्सप्लेन करने की कोशिश की। तो इनके हिसाब से, हेस के हिसाब से जो 1961 में उन्होंने दिया, उन्होंने कहा कि जो ये OCEAN का फ्लोर है, OCEAN की जो ज़मीन है, वो स्प्रेड हो रही है, फैल रही है, और ये बात आपकी रॉक की जो स्टडी है ये प्रूव करती है। वॉल्केनिक इरप्शन के कारण ही मिड ओशनिक रिजेस फॉर्म हुए हैं। और ये जो रॉक है, अगर आप रॉक का इक्वी डिस्टेंस में रॉक के एजेस को कंपेयर करोगे तो आप देखोगे कि उनका एज एक है। जैसे आपका मिड ओशनिक रिज है, मिड ओशनिक रिज के आप मान लो मैं आपको आ, बताती हूँ कि जैसे आपका मिड ओशनिक रिज है, ये आपका मिड ओशनिक रिज है, आप मिड ओशनिक रिज के यहाँ के रॉक और यहाँ के रॉक को कंपेयर करोगे तो वो सेम एज का है। फिर और 10 किलोमीटर आगे चले जाओ और यहाँ 10 किलोमीटर आगे चले जाओ तो वो भी सेम एज के हैं। यानी ये 5-5 किलोमीटर वाले एज का रॉक का एज सेम है, ये 10-10 किलोमीटर वाले रॉक का एज एक जैसा है। ऐसे ही जैसे जैसे आप दूर जाते जाते हो उन सब के रॉक का एज इक्वी डिस्टेंस में एक जैसा निकल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस यहाँ से जो निकल रहा है मैग्मा उसके वजह से बन रहा है, और पुराने वाले रॉक आपके इस साइड स्प्रेड होते जाते हैं, दूर चले जा रहे हैं, और नए नए रॉक्स आपके आगे के एरिया में आपके नए नए रॉक हैं, और जो पीछे की तरफ जो एरिया जा रही है वहां पे आपके पुराने रॉक पहुंच रहे हैं। यानी कि आपका OCEAN फ्लोर एक्चुअली स्प्रेड हो रहा है और नए नए रॉक्स उसके नज़दीक आ रहे हैं और पुराना रॉक उसका पीछे की तरफ हटता जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, आपका जो रिजेस हैं, जो आपके वॉल्केनोस हैं जो समुद्र के बीचों बीच में, वो एक्चुअली समुद्र के फ्लोर को एक्सपैंड कर रही है, नया नया रॉक निकाल रही है और पुराने रॉकों को वो दूसरे साइड्स में, अपने दोनों साइड्स में पीछे की तरफ धकेलती जा रही है। तो ये उनका कहना था कि उन्होंने इस बात को प्रूव करने के लिए क्या कहा, उन्होंने इस बात को प्रूव करने के लिए रॉक के एज का सहारा लिया और ये बताया कि इक्वल डिस्टेंस में दोनों साइड्स के रॉक के एज सेम है। ठीक है, उसके बाद उन्होंने OCEAN क्रस्ट का एज देखा और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट का एज कंपेयर किया। उन्होंने कहा अगर जब हम क्रस्ट के एज का कंपेयर करेंगे, क्रस्ट आपका OCEAN में भी है, continent में भी है, आप continent के एज को कंपेयर करो और आप OCEAN के एज के रॉक के एज को कंपेयर करो, तो आप देखोगे कि जो OCEAN का क्रस्ट है उसका रॉक यंग है और continent का रॉक ओल्ड है। यानी OCEAN बीच में continent की नई नई आई है, उसी समय नहीं आई है जब continent आया था। ये दो continent के बीच में OCEAN अभी अभी नया नया फॉर्म हुई है। ठीक है, और जो सेडिमेंट है OCEAN फ्लोर के वो थिन है और यंग है। यानी जो OCEAN फ्लोर के अंदर, ज़मीन के अंदर, OCEAN की ज़मीन के अंदर जो सेडिमेंट्स मिलते हैं, जो मिट्टी मिलती है, उनका एज भी यंग है। CONTINENT में मिलने वाली मिट्टी का एज आपका ओल्ड है और OCEAN फ्लोर में मिलने वाली मिट्टियों का जो सेडिमेंट्स हैं उनका एज यंग है और वो थिन भी है। थिन है इन द सेंस कि नई नई ताज़ा ताज़ा बनने से थिन होती है सॉइल का लेयर। अगर उस वो ओल्ड होती है तो उसमें लेयर पे लेयर, लेयर पे लेयर चढ़ते चढ़ते वो थिक हो जाती है। तो CONTINENT वाली ठीक है और OCEAN वाली थिन है, CONTINENT वाली पुरानी है और OCEAN वाली नहीं है। इसका मतलब कि OCEAN नया नया बन रहा है और ये फैल रहा है दोनों ही साइड। तो ये जो अर्थक्वेक है ये कॉमन होता है रिजेस के पास जो होता है ना, जो आपके जो रिज का एरिया होता है OCEAN फ्लोर, OCEAN फ्लोर में जो मिड ओशनिक रिजेस है, पहाड़े हैं, पहाड़ जो हैं, वहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन भी होता है और अर्थक्वेक भी लगातार होता रहता है, क्योंकि ये आपका वीक जोन है, ठीक है। और यहाँ पर हम continuously volcanic eruption, continuously earthquake आ रहा है और अपने अपोजिट साइड में, दोनों अपोजिट साइड्स में आपके क्रस्ट को, CONTINENT के क्रस्ट को एक दूसरे से दूर दूर हटा रहा है और इसी को कहा जाता है OCEAN फ्लोर स्प्रेडिंग। और बीच के समुद्र का एरिया बढ़ रहा है, इसे कहा जाता है OCEAN फ्लोर स्प्रेडिंग। तो ये हेस ने दिया था। अब उसके बाद एक और थ्योरी आई, उसका नाम था प्लेट टेक्टोनिक। ये बहुत ही famous and most acceptable theory है आपके CONTINENT के प्रेजेंट पोजीशन को समझाने के लिए। इसे दिया था मैकेंजी, पार्कर और मोर्गन ने 1967 में। तो टेक्टोनिक प्लेट थ्योरी से उन्होंने कहा कि ये जो प्लेट्स हैं, ये जो ये जो CONTINENTS हैं, ये जो आपका जो वर्ल्ड का जो CONTINENT है वो एक्चुअली बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्स हैं। ये बहुत ही बड़े बड़े मासिव प्लेट्स है, बहुत बड़े बड़े प्लेट्स हैं जो कि इरेगुलर शेप में, कोई ऐसा नहीं कि कोई रेगुलर शेप जैसे ट्रायंगल, रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप में नहीं है, ये इरेगुलर शेप में बना हुआ बड़ा बड़ा सॉलिड मास का टुकड़ा है जो रॉक से बना हुआ है और बहुत सारे प्लेट्स आपके अर्थ में प्रेजेंट है। कुछ जो प्लेट हैं वो आ, कुछ आपके कॉन्टिनेंटल प्लेट्स CONTINENT है और कुछ क्रस्ट आपके ओशनिक है। ये जो प्लेट्स हैं, ये लिथोस्फीयर आपका क्या है, डिवाइडेड है प्लेट्स में, और आपका ये प्लेट्स कुछ तो प्लेट्स आपके ओशनिक है और कुछ आपके कॉन्टिनेंटल है। तो लिथोस्फीयर क्या होता है, लिथोस्फीयर में आप क्रस्ट आता है और मेंटल का टॉप पार्ट आता है, दोनों मिल करके आपका लिथोस्फीयर बनाते हैं। लिथोस्फीयर का जो थिकनेस है वो समुद्र में थोड़ा कम और CONTINENT में ज़्यादा होता है। समुद्र में वो फाइव से हंड्रेड किलोमीटर तक हो सकता है और आपका जो CONTINENT है वहाँ पे टू हंड्रेड किलोमीटर तक पाया जा सकता है।
तो इस थ्योरी के हिसाब से उन्होंने ये क्या कहना चाहते हैं प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के हिसाब से कि ये जो लिथोस्फीयर है, जो आपका क्रस्ट और मेंटल का जो टॉप पार्ट है, वो दोनों, वो वो दोनों मिलकर जो लिथोस्फीयर बनाते हैं, वो ये लिथोस्फीयर सेवन मेजर प्लेट और सम माइनर प्लेट में डिवाइडेड है। यानी कि ये प्लेट प्लेट से बनी हुई है। ठीक है, ये जो लिथोस्फीयर है वो बहुत सारी प्लेट से बनी हुई है, सेवन मेजर प्लेट और कुछ माइनर प्लेट से। तो सेवन मेजर प्लेट्स के नेम आपके बुक में दिए हुए हैं। एक है आपका अंटार्कटिका प्लेट, जो कि जिसमें अंटार्कटिका CONTINENT और सराउंडिंग OCEAN प्लेट्स आता है। एक नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, एक साउथ अमेरिकन प्लेट, एक पैसिफिक प्लेट, एक इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जिसमें न्यूजीलैंड भी आता है, और एक अफ्रीकन प्लेट जिसमें आपका ईस्टर्न अटलांटिक फ्लोर आता है, और यूरेशियन प्लेट जिसमें एडजेसेंट OCEAN प्लेट्स भी आते हैं, और कुछ इंपॉर्टेंट माइनर प्लेट्स भी हैं साथ में। इन मेजर सेवन मेजर प्लेट्स के अलावा कुछ माइनर प्लेट्स भी हैं, जैसे कि आपका कोकाउस प्लेट जो कि आपका सेंट्रल अमेरिका और पैसिफिक प्लेट के बीच में है, नजाका प्लेट आपका जो South America and Pacific plate के बीच में है, अरेबियन प्लेट जो कि आपका सऊदी अरेबियन लैंडमास को कंसिस्ट करता है, फिलीपीन प्लेट जो कि आपका एशियाटिक एंड पैसिफिक प्लेट के बीच में है, और इसके अलावा कैरोलिन प्लेट जो कि आपका फिलीपीन और इंडियन प्लेट के बीच में है, और फ्यूजी प्लेट जो कि नॉर्थ ईस्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया का है। तो इस तरह से सेवन मेजर प्लेट और कुछ माइनर प्लेट में इनके हिसाब से, इन तीनों के हिसाब से हमारा लिथोस्फीयर डिवाइडेड है। तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कहता है कि हमारा जो लिथोस्फीयर है वो सेवन मेजर और कुछ माइनर प्लेट्स में डिवाइडेड है। तो ये मेजर एंड माइनर प्लेट्स आपको आपके बुक के मैप में प्रेजेंट किया गया है, तो इसको भी आप जरूर से देख लेना। उसके बाद आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी क्या कहता है कि जो ये CONTINENT है, ये actually CONTINENT part of plate है, ठीक है। ये प्ले, ये CONTINENT, CONTINENT किसी ना किसी प्लेट के पार्ट है। ये जो CONTINENT है किसी ना किसी प्लेट के ऊपर है, और CONTINENT ड्रिफ्ट नहीं कर रही है, CONTINENT मूव नहीं कर रही, ये प्लेट मूव कर रहा है उनके हिसाब से, ठीक है। इन्होंने कहा प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट के थ्रू, ये जो पहले आपके वेगनर्स ने कहा कि CONTINENT ड्रिफ्ट हो रही है, या दूसरे लोगों ने कहा कि CONTINENT अलग जाती जा रही है, CONTINENT दूर जाती जा रही है, तो CONTINENT नहीं मूव हो रही है, इनके हिसाब से प्लेट मूव हो रहा है, ठीक है। ये जो बड़े बड़े plates, major and minor plates हैं, वो मूव हो रहे हैं, और ये प्लेट्स आपके पास्ट में भी मूव हो रहे थे, प्रेजेंट में भी मूव हो रहे हैं और फ्यूचर में भी मूव करेंगे।
जो ये वेगनर्स ने पेंजिया के बारे में बात की तो ठीक है, कभी थी पेंजिया, मगर वो पेंजिया क्यों थी? कन्वर्जिंग के कारण थी। Convergent plate tectonic three three types of movement के बारे में बात करता है, जो हम आपको अभी बताएँगे। तो कन्वर्जिंग मूवमेंट के कारण पेंजिया बनी थी, यानी कि कन्वर्ज हो गई थी। ये जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्स थे वो कन्वर्ज हो गए थे, एक दूसरे से जुड़ गए थे, घूमते घूमते आए और एक दूसरे से जुड़ गए और जुड़ कर उन्होंने पेंजिया का फॉर्मेशन किया था। तो पेंजिया एक्चुअली कन्वर्जेंस ऑफ ये प्लेट था, ठीक है। और उसके बाद ये कहती है कि थ्री टाइप्स ऑफ प्लेट्स होते हैं, three types of plate boundary होती है, three types of movement plates के बीचों बीच होता रहता है। और ये प्लेट्स क्यों मूव हो रहे हैं? क्योंकि अंदर ही अंदर मोल्टेन लावा मूव हो रहा है और उस मोल्टेन लावा के साथ साथ ये सेवन मेजर प्लेट्स एंड बाकी के माइनर प्लेट्स मूव हो रहे हैं और इसी वजह से आपके CONTINENT का पोजीशन हमेशा चेंज होता रहता है। तो according to plate tectonic theory, तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कहती है कि three types of movement, three types of plate boundary होती है। एक होती है आपकी डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री, एक होती है कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री और एक होती है आपकी ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री। तो सबसे पहले हम देखेंगे डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री क्या होती है। डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज में क्या होती है, प्लेट आपकी पुल अवे हो जाती है, एक दूसरे से दूर चली जाती हैं। और जब वो दूर चली जाती हैं तो जैसे कि आपकी दो प्लेट्स, एक प्लेट आपकी इस साइड जाएगी और एक प्लेट टूट करके इस साइड जाएगी, तो बीच में जो एरिया खाली होगा वहाँ पे एक नया क्रस्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। दोनों के बीचों बीच एक नया क्रस्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपकी जब दो प्लेट, एक प्लेट आपकी इस साइड चली गई और एक प्लेट आपकी इस साइड चली गई, किसी समय में ये जब जुड़ी हुई थी तो ये जगह प्लेस खाली हो गया, तो यहाँ पर एक नया क्रस्ट फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो इसमें ये क्या कहती हैं कि दो प्लेट्स आपकी एक दूसरे से दूर चली जाती हैं और उस समय एक न्यू क्रस्ट का फॉर्मेशन होता है और इसीलिए this site is called spreading site. Spreading sites कहलाता है ये क्योंकि इसमें स्प्रेड हो रहा है, आपका जो क्रस्ट है वो स्प्रेड हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल आपका मिड ओशनिक रिज है जो अटलांटिक ओशन में है, ठीक है। इसके वजह जो अमेरिकन प्लेट और यूरेशियन एंड अफ्रीकन प्लेट्स के बीचों बीच जो मिड ओशनिक रिज पाया जाता है, ये उसका एक मेन एग्जाम्पल है कि किस तरह से डाइवर्जेंट होकर के दोनों अलग-अलग चले गए और बीचों बीच आपका ओशन में नया क्रस्ट फॉर्मेशन होने लग गया।
ठीक है, अब इसी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के हम सेकेंड बाउंड्री के बारे में बात करेंगे, वो है आपका कन्वर्जेंट बाउंड्री। तो कन्वर्जेंट बाउंड्री में क्या होती है, एक प्लेट आपकी इस साइड से आती है और एक प्लेट आपकी इस साइड से आती है और दोनों आकर के एक दूसरे को बम्प करती है और बम्प करके एक आपकी उसके नीचे चली जाएगी और एक उसके ऊपर चली जाएगी, ओवरलैप हो जाएगा और इससे क्या होगा, क्रस्ट डिस्ट्रॉय हो जाएगा। दोनों मिलकर के एक क्रस्ट बना देंगे तो क्या हो जाएगा, बीच का जो आपका एरिया एक के ऊपर एक चढ़ जाएँगे तो क्रस्ट का जो जितना एरिया पहले कवर कर रहे थे सेपरेट होते हुए, जब इस तरह से वो पहले थे तो ज़्यादा क्रस्ट को कवर कर रहे थे, जब ये एक के ऊपर एक चढ़ जाते हैं तो इतना जो एरिया है उसका जो क्रस्ट होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, क्योंकि इनके मिलने के वजह से आपका दो क्रस्ट के बीच में जो क्रस्ट एरिया था वो थोड़ा सा कम हो जाता है, तो क्रस्ट यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसीलिए इसको कहा जाता है सबजंक्शन जोन। सबजक्शन जोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक के ऊपर एक चढ़ती हैं और क्रस्ट को डिस्ट्रॉय करती हैं। तो ये जब कन्वर्जेंट होता है ना, तो कन्वर्जेंट जब दो प्लेट्स के बीच में कन्वर्जेंट होता है तो ये दो प्लेट्स आपके दो ओशनिक प्लेट्स भी हो सकते हैं, दो कॉन्टिनेंटल प्लेट्स भी हो सकते हैं, या एक कॉन्टिनेंटल और एक ओशनिक प्लेट्स भी हो सकता है। अब हम प्लेट टेक्टोनिक के थर्ड टाइप्स ऑफ बाउंड्री के बारे में बात करेंगे। थर्ड टाइप ऑफ मूवमेंट जो होता है प्लेट्स के बीच में वो होता है आपका ट्रांसफॉर्म बाउंड्री। ट्रांसफॉर्म बाउंड्री में आपकी ना तो आपकी क्रस्ट क्रिएट होती है ना तो क्रस्ट डिस्ट्रॉय होती है। इसमें आपकी दो प्लेट्स होती हैं, वो दोनों एक दूसरे से को रब करते हुए ट्रांसफॉर्म करते हुए चली जाती हैं, बस एक दूसरे को बस थोड़ा सा रब करते हुए एक दूसरे से को टच करते हुए निकल जाती हैं। और इसमें हॉरिजॉन्टली पास्ट अवे, ये बस एक दूसरे को हॉरिजॉन्टली पास्ट अवे करते हुए एक दूसरे से छूते हुए निकल जाती हैं। तो देखो आपको इस फिगर में दिखाया गया है डाइवर्जेंट बाउंड्री, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री और कन्वर्जेंट बाउंड्री। तो आपका फर्स्ट वन डाइवर्जेंट बाउंड्री में क्या हो रहा है, दो प्लेट्स अलग-अलग एक दूसरे से चली जा रही हैं। ट्रांसफॉर्म बाउंड्री में एक दूसरे को हॉरिजॉन्टली पास्ट अवे करते हुए चली जा रही है। और कन्वर्जेंट बाउंड्री में क्या हो रहा है, एक प्लेट दूसरे प्लेट के ऊपर चढ़ जा रही है। तो ये तीन तरह की मूवमेंट्स आपके प्लेट्स के बीच में होती है according to plate tectonic movements. तो अब जो ये थ्योरी है ये सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी है प्लेट टेक्टोनिक, और इसी को एक्चुअली मोस्टली वाइडली एक्सेप्ट किया गया है ये एक्सप्लेन करने के लिए कि जो प्रेजेंट पोजीशन OCEAN और CONTINENT का है वो किस वजह से है। तो ये पूछा जाता है कि किस रेट से प्लेट आपकी मूव कर रही है। तो ये रेट को मेजर करने के लिए क्रिप मीटर का यूज किया जाता है। Different different plate different different rate से मूव कर रही है, कहीं पे वो फास्ट मूव कर रही है, कहीं पे वो स्लो मूव कर रही है। जो सबसे स्लो मूव कर रही है वो है आर्कटिक रिज, जो लेस देन 2.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करती है पर ईयर। दूसरी तरफ आपका ईस्ट पैसिफिक राइज में नियर ईस्टर आइलैंड, जो कि साउथ पैसिफिक से about 300 kilometre west of Chile है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट रेट ऑफ मूवमेंट देखा गया है, जहाँ पे आपका साल भर में 15 सेंटीमीटर का डिस्टेंस प्लेट कवर कर रही है। तो इस तरह से हर प्लेट अपने अपने तरीके से डिफरेंट डिफरेंट रेट में मूव कर रही है। तो ये पूछा जाता है कि क्या फोर्सेस है जिसकी वजह से प्लेट आपकी मूव कर रही है। तो इसका आंसर है कि जैसा कि आपका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी कहता था कि अर्थ एक सॉलिड फॉर्म में है, मोशनलेस है और बस वो आपकी टूट के एक दूसरे से अलग हो गई, वैसा नहीं है। अर्थ आपका सॉलिड नहीं है, अर्थ आपका अंदर से लिक्विड है और ये मोशनलेस नहीं है, इसके अंदर कंटिन्यूसली कन्वेंशनल करंट फ्लो कर रही है, मोल्टेन लावा फ्लो कर रहा है और इस फ्लो के साथ, इस कन्वेंशनल करंट के जो फ्लो कर रहा है अंदर ही अंदर आपके लिथोस्फीयर के, उस वजह से आपका प्लेट भी मूव कर रहा है और ये पास्ट में भी मूव किया था, प्रेजेंट भी मूव कर रहा है और फ्यूचर में भी मूव करता रहेगा। उसके बाद हम देखेंगे कि इंडियन प्लेट का मूवमेंट भी के बारे में हम पढ़ेंगे। आपको पता है कि इंडिया जो ज, का जो पेनिनसुलर पार्ट है, जो नीचे का पार्ट है, सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया, वो किसी समय ऑस्ट्रेलिया से जुड़ी हुई थी। तो वो ऑस्ट्रेलिया से जब जुड़ी हुई थी तो उनके बीच में डाइवर्जेंट मूवमेंट होता है। वो ऑस्ट्रेलिया से जो इंडिया का नीचे का सदर्न पार्ट है वो उससे टूट जाता है और वो यूरेशियन प्लेट की तरफ आगे बढ़ने लगता है और आगे जाके वो तिब्बतियन ब्लॉक के साथ टकराता है और थेटिस सीज कोलाइड करती है एशियन ब्लॉक से। और वहाँ पे जब कन्वर्जेंट मूवमेंट होता है इंडियन ब्लॉक में और यूरेशियन ब्लॉक में, तब आपका इंडिया वहाँ से जुड़ जाता है। और ये, ये सब कब हुआ था? 40 से 50 मिलियन ईयर एगो हुआ था। और इंडिया को इस जर्नी में 200 मिलियन ईयर का टाइम लगा। और इसी जर्नी के कारण जब वो आपकी कोलाइड होती है, आपकी, आ, जो इंडिया का जो पार्ट है जो ऑस्ट्रेलिया से टूट कर आया और यूरेशियन प्लेट, जब दोनों आपस में कोलाइड होती हैं और दोनों साइड से फोर्स लगता है, तब आपका हिमालय का फॉर्मेशन होता है और हिमालय अपलिफ्ट होती है क्योंकि ये कंप्रेस हो जाती है वो, वो क्रस्ट। जब आप किसी जैसे बुक को आप दो अपोजिट साइड, साइड से प्रेस करोगे तो आपका बुक फोल्ड होने लगता है। वैसे ही जब क्रस्ट को दो अपोजिट साइड से फोर्स लगता है तो क्रस्ट आपका फोल्ड हो जाता है। तो वैसे ही जब आपका यहाँ से इंडियन प्लेट आया, साउथ इंडियन प्लेट, और आपका टिबेटियन प्लेट्स के साथ उसने जोर से आपका, आ, उस, उनके बीच में बम्पिंग हुई, दोनों कंप्रेस किए एक दूसरे को, तो वहाँ पे फोल्डिंग होने लग गई और फोल्डिंग हो हो करके इस तरह से फोल्डिंग हो हो करके आपके हिमालय का फॉर्मेशन होने लग गया। ठीक है, तो ये आपका इस तरह से हिमालय फॉर्म में हुआ। और इसको इसको जब ये आपकी जो इंडियन प्लेट है पेनिनसुलर वाला पार्ट, वो जब आपका इंडिया से जुड़ने आ रहा था, उसी समय क्या होता है, उस बीच रास्ते में ही वहां पे एक वॉल्केनिक इरप्शन होता है। वहां पे वॉल्केनिक इरप्शन के कारण ज्यादा लावा निकलता है और वो जो प्लेट थी उसमें प्लेटू का फॉर्मेशन हो जाता है। और ये चीज हुआ था आपका 60 मिलियन ईयर एगो। और साइंटिस्ट बिलीव करते हैं कि अभी तक ये जो कोलिशन हुआ था ऑस्ट्रेलियन प्लेट में और यूरेशियन प्लेट में, ऑस्ट्रेलिया की जो इंडिया वाला पार्ट है उसके बीच में और यूरेशियन प्लेट के बीच में जो कोलिशन हुआ था, अभी तक इस कोलिशन का इफेक्ट खत्म नहीं हुआ है। आज भी नए नए रेंजेस आपको हिमालय के बीच, बीचों बीच फॉर्म होते हुए दिखेंगे। हिमालय का हल्का हल्का सा हाइट बढ़ता हुआ आप नोटिस करोगे। तो ये प्रोसेस अभी भी चल रहा है। तो इस चैप्टर में आपका इतना ही है। I hope you understand this chapter. If you understand this chapter, please like, share and subscribe my channel MP Social View. Thank you students. Thanks for watching and happy learning.